नमस्कार आज की इस वीडियो पर हम सिंजेंटर कमपनी की जो साहो 32.59 हाइबुरेट टमाटर की उन्नत किस्म आती है इसकी बात करने बाले हैं यदि हम टमाटर की उन्नत खेती कर रहे हैं और उन्नत सील किस्मा में जो हाइबुरेट वैराइटी होती हैं साहो का नाम ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता साहो भी काफी अच्छी और काफी उत्पादन देने वाली हाइबुरेट किस्म हैं तो इसकी हम डीटियल में विस्तार से संपूर जानकारी सेर करने बाले हैं कि इस टमाटर की जो वैराइटी है कितने इल्ड पर राप्त होती है कौन-कौन सी बीमारी होती हैं कौन सी टाइमिंग पर हम इसकी सुइंग कर सकते हैं नरसरी कब डाल सकते हैं सभी की जानकारी के लिए कीमत के लिए और साथ है पौधे से पौधी की दूरी हम को कितनी रखनी चाहिए अनुकुल राज्जिक कौन-कौन से इन सभी की जानकारी के लिए वीडियो को पूरा बोच जरूर करें request है आप से क्रसी कार से जोड़ी जानकारी के लिए जह से खाद वीज दवाईएं है फजलों की जानकारी है सबजीयों की जानकारी है और क्रसी कार की छोटे छोटे अपडेट्स के लिए आप इस YouTube चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए ये चैनल को आप बहुच करते हैं सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो वीडियो को लाइक भी करें चैनल को सब्सक्राइब भी करें और वीडियो को सेर भी करें तो चलिए हम अपनी इस वीडियो को सुरू करते हैं सिंजेंटा कंपेनी की जो शाहो आती है 32.59 हायूरिड किसम सोयल यानी मिट्टी इसको आप हलकी भूमी भारी भूमी पर आप पौध रोपन कर सकते हैं साहू की खेती आप कर सकते हैं टाइमिंग है तो आप ध्यान से सुनिए जोलाई से लेकर जोलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नॉवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी यानी जोलाई से लेकर फरवरी माह के मद्ध आप कभी भी खेती कर सकते हैं यदि आप समर सीजन पर भी इसकी खेती कर सकते हैं इसकी खेती आप खरीब सीजन पर भी कर सकते हैं अभी बरसाथ के सीजन पर यदि आप इसकी खेती करना चाहते हैं तो आप मै के आसपास नरसरी तयार करके जुलाई महीने पर आप प्लांटेशन कर सकते हैं तो हमारी किसान भाई बरसाती दिनों पर भी शाहों की खेती कर सकते हैं फलों का वजन तो फल का जो वजन होता है 75 ग्राम से लेकर 90 ग्राम तक का फ्रूट का साइज हो सकता है पर थम हार्वेस्टिंग की बात करें तो जैसे हमने टीपी की है ट्रांस्प्लांट किया है तो वासट से 68 दिनों में हमको फश्ट हार्वेस्टिंग पहली तुड़ाई करने के लिए यह फसल तयार हो जाती है और उत्पादन की बात करें तो हमने लास्ट येर जो प्रोडक्सन निकाला है शाहू का 30 से 35 टन ही एक अड़ पर एह वेराइटी निकल पाती है सेल्प लाइप की बात करें तो मल्चिंग डिपर यदि बंधाई करते हैं तो 6-7 महिने आराम से चल जाती है फल साइज की बात करें तो 10 किलो ग्राम से लेकर 15 किलो ग्राम तक अधिक्तम एक पौधे पर फल लगते हैं कीमतों के बारें बात करें तो 10 ग्राम की सीट्स की जो कीमा था पैकिंग साइज 700 रुपे से लेकर 850 रुपे तक की कीमते देखने के लिए मिलती है 10 ग्राम की जो पैकिंग साइज है प्रेती एकड़ सीट्स तो यदि आप एक एकड़ पर साहो को लगाते हैं तो 40 ग्राम से लेकर 60 ग्राम सीट्स की आवसकता पढ़ने वाली है डिस्टेंस की उपर विवाद कर लेते हैं तो पौधे से पौधे की दोरी 2 फिट रखिए जग जग प्लांटेशन करिए एवाँ वेट से वेट की जो दोरी है आप 3 फिट रख सकते हैं और सेंटर से सेंटर की दोरी 5 फिट आप रख सकते हैं एक वेट से दूसरी वेट की जो डिस्टेंस है दूसरे वेट की जो दूरी है आप तीन फिट रह सकते हैं और जिक जैक आपको प्लांटेशन करना दो दो फिट की दूरी पर आप पौधर हुपाई कर सकते हैं अनुकूल राज्यों की बात करें तो इसे मद्य प्रदेश पार उत्तर प्रदेश पार महराष्ट पर पंजाब पर हर्याना पर इसके अलाब आंद्र प्रदेश पर गुजरात पर इसके अलाब वेहार है च्छतिजगाड है और करनाटक है आंद्र प्रदेश है तमिलनाडू है वेस्ट विंगॉल है राजस्थान पर भी जहार खंड और क सेजिंटा की इसलाह उपर कुणकोंसी बीमारी आती है तो ध्यान से सुनिए इस वेराइटी पर भी लेट बिलाइट आता है अर्ली बिलाइट आता है विल्ट की समझ्चे भी देखने के लिए मिलती है इसके अलावे लीफ करल की भी समझ्चे कहीं कहीं पर देखने के लिए म इन वेराइटी के लिए भी हमको लेट विलाइट है, अरली विलाइट है, विल्ट है, लीफ करल जैसे रोग बीमारी, फंगस की रोग थांग करने के लिए हमको वेकली कीट नासक दवाई हैं, फपून नासक का स्प्रे करना चाहिए और फूटिंग स्टेज पर जादस जाद फासफोरस है, पोटेसियम एक तखादों का प्रियोग करना चाहिए, और फल की अवस्ता पर यदि हम पोटेसियम एक तखादों का प्रियोग करते हैं, बोरोन का प्रियोग करते हैं, हिमेक एसेट का प्रियोग करते हैं, और फेरस सलफेट का प्रियोग करते हैं, तो काफी गर्मियों के दिनों पर आप इस वेराइटी को लगाते हैं तो तो टेमप्रीचर है 42-45 डिगरी से उपर जाता है तो इस वेराइटी पर वर्निंग की समझ शवी आ सकती है तो यदि आप गर्मियों पर इस वेराइटी को लगा रहे हैं तो पौधि से पौधि की दूरी आप प्लांटीशन आप कर सकते हैं यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप जरूर लाइक करें धन्नवाद अरूर झाल को